Guys, welcome to my channel Somya tarot card reading. और इस वक्त आपके पर्सन की फीलिंग्स, इस वक्त आपके पर्सन की भावनाएं आपको लेकर क्या कुछ हो रही हैं और उनके मन में आपको लेकर क्या कुछ चल रहा है, इन सभी चीज़ों को Tarro card में चेक करने वाली हूँ मैं। तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए ताकि मेरी Tarro card reading का नोटिफिकेशन आप तक सक्सेसफुली पहुंच जाए। सो बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा। तो चलिए चेक करेंगे कि आपके पर्सन आपके लिए क्या सोचते हैं, आखिर उनके मन में आपको लेकर क्या कुछ चलता है, अगर वो कांटेक्ट में है या फिर अगर वो नो कांटेक्ट सिचुएशन में है आपके पार्टनर, तो क्या उनके साथ आपका कांटेक्ट होगा, आगे रिलेशनशिप में आपकी क्या होगा, चलिए चेक करेंगे। तो अपने पर्सन का नाम ले लीजिएगा, उसके बाद इस रीडिंग को देखिएगा, पॉजिटिव रहकर रीडिंग को देखिएगा। तो चलिए, एंड यूनिवर्स से भी प्रार्थना करूंगी मैं कि जो भी लोग मेरे सब्सक्राइबर्स हैं या जो मुझे सब्सक्राइब करते हैं, लाइक शेयर कमेंट्स करते हैं, फॉलो करते हैं, ईश्वर करे उन सभी के पर्सन लौट आए वापस उनके कॉन्टेक्ट में। तो चलिए देख लेते हैं कि आपके पर्सन की फर्स्ट एनर्जीज यहाँ पर क्या कह रही है। ओ माय गॉड, क्या बात है भाई, आप लोगों के बीच में नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन है। आप खुद देखो इस कार्ड को, इतना ज़्यादा डिप्रेस्ड। ये कार्ड जो मैंने फर्स्ट कार्ड लिया है वो ये कह कर लिया है कि क्या है आपकी पर्सन की एनर्जी आपके लिए, और इतना डिप्रेस्ड, इतना प्यार, इतनी गहरी सोच, इतनी ओवर थिंकिंग आपके पर्सन कर रहे हैं आपके लिए। भाई मेल भी हो सकते हैं, फीमेल भी हो सकते हैं ये, लेकिन इनके प्यार को तो देखो आप। नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन में एकदम दिन रात जगने की वजह से एंजाइटी हो रही है, स्ट्रेस हो रहा है, रो रहे हैं, रुला देने वाली फीलिंग्स दिख रही है। मुझे मुझे ऐसी वाइब्रेशन क्यों मिल रही है कि ये आपके बिना नहीं रह पा रहे हैं, इनको बहुत ज़्यादा ज़रूरत है आपकी। ये चाहते हैं कि आप इन्हें संभाल लो, आपके बिना ये अधूरे हैं, अकेलापन फील कर रहे हैं। आपकी फ़ोटोज़ इनके हाथ में रहती हैं, हर वक्त आपकी यादें इनके दिमाग में रहती हैं, हर वक्त आपके बारे में सोचते रहते हैं, काम पर फोकस नहीं कर पा रहे हैं। आप देखो किसी भी चीज़ में मन नहीं लग रहा है, बड़ा बुरा हाल है इनका तो आपके बिना। एनर्जीज यहाँ पर Tarro card में ऐसी ही बोल रही है। Tarro card यहाँ पर यही कह रहे हैं कि आपके पर्सन का हाल आपके बिना बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब है। चलिए कुछ और कार्ड्स ले लेते हैं।
ये आपको अपनी ज़िंदगी में वापस चाहते हैं। एनर्जीज यहाँ पर ये कह रही है कि कुछ नेगेटिव एनर्जीज है आप दोनों के बीच में, जिसकी वजह से आप लोग के बीच में नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन हो चुका है। बट ये पर्सन आपको अपनी लाइफ में वापस चाहते हैं। आप इनकी एनर्जीज को देखो और ये हर वो कोशिश करेंगे जिससे इनके साथ आपका रिश्ता वापस से जुड़ जाए। डेफिनेटली आप दोनों के बीच में डिस्टेंस है इस समय पर, चाहे आप बात कर रहे हो चाहे ना कर रहे हो, इनको आपसे कोई दूर नहीं कर सकता। इनकी जो साइलेंस एनर्जीज मैं जो सुन पा रही हूँ ना, वो सामने से साइलेंस है, पीछे बहुत ज़्यादा शोर मच रहा है। मतलब लाइक अंदर से इतनी उथल पुथल है इनके दिमाग में, इतनी अप एंड डाउन से इतना सोच रहे हैं ना कि सो नहीं पाते हैं। मतलब सामने से साइलेंस कम्युनिकेशन दिख रहा है, अब आपके साथ कम्युनिकेशन हो रहा है कि नहीं, बट मुझे तो यहाँ पर दिख रहा है कि आप लोगों के बीच में नो बातचीत, साइलेंस, एकदम साइलेंस, चिंता, कहीं आप चले ना जाओ दूर, कहीं रिश्ता ख़त्म ना हो जाए, चिंता, ये चिंताएं इन्हें सोने नहीं दे रही हैं। प्यार बहुत ज़्यादा है। ये कार्ड यहाँ पर ये कह रहा है कि कुछ भी हो, ये आपको अपनी लाइफ में वापस लेकर आएंगे, कोशिश कर रहे हैं, एफर्ट्स डाल रहे हैं। इनकी भावनाएं आपको लेकर बहुत प्योर हैं। ये इंसान सामने से नहीं जता रहे होंगे, क्यों? थर्ड पार्टी सिचुएशन है क्या आप लोगों के बीच में? जस्टिस का कार्ड है ये यूनिवर्स की तरफ से। आपका जो आप एफर्ट्स डाल रहे हो गाइस, जो आप इतना ज़्यादा अपने पर्सन को पाना चाहते हो ना, जो इतनी कोशिशें कर रहे हो, स्पिरिचुअल हो गए हो, पूजा पाठ कर रहे हो या फिर बहुत ज़्यादा दान दक्षिणा कर रहे हो, बहुत स्पिरिचुअल हो गए हो, लॉयल हो, पॉजिटिव रह रहे हो, जो ये आप कर रहे हो ना, इन सब की वजह से आज आपके पर्सन का फोकस आपकी तरफ हो चुका है। आज आपका पर्सन खुद आपकी लाइफ में वापस लौटना चाहते हैं। मतलब इस समय की जो स्थिति दिख रही है बहुत ब्यूटीफुल है।
आपके साथ न्याय होगा, ईश्वर आपके साथ न्याय करेंगे, यूनिवर्स आपको सपोर्ट करेंगे। बैलेंसिंग एनर्जीज आपको दिख रही होगी, आप थोड़ा पास से देख सकते हो। ये कार्ड यहाँ पर ये कह रहा है कि बहुत जल्द आपके जो सपने हैं ना, जो ड्रीम्स हैं अपने रिश्ते को लेकर, फ्यूचर को लेकर, इनके साथ भविष्य को लेकर, वो एक एक सपना जो आपने देखा है उसके पीछे आंसू बहाए वो पूरे होंगे आपके। यूनिवर्स आपका साथ देगा। बस आपको पॉजिटिव रहना है, मन में बहुत ज़्यादा पॉजिटिव सोचना है ताकि जो ब्यूटीफुल एनर्जीज को मैं देख रही हूँ आप तक पहुँचे, रिसीव करो आप। पर्सन तो बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में है आपके। <coughs> One side single married, extra marital, love relationship या फिर मैरिज का रिलेशनशिप हो सकता है। अटैचमेंट का कार्ड आया हुआ है, बहुत ज़्यादा अटैचमेंट है। आप आपने तो साथ में काफ़ी टाइम बिताया है भाई, एक दूसरे के साथ काफ़ी टाइम बिताया है। और यहाँ पर जो मेरे को एनर्जीज दिख रही है, कई बार नोकझोंक भी हुई है क्या आप लोगों के बीच में? कुछ छोटे मोटे इश्यूज, समटाइम्स नोकझोंक किसी तीसरे इंसान की वजह से या कुछ इनके इग्नोर करने की वजह से, क्योंकि चेंजेस मैं यहाँ पर देख रही हूँ इस कार्ड में। तो आपके पर्सन की सिर्फ वही एनर्जीज आ रही हैं जो प्रेजेंट की हो रही हैं, बहुत ही ज़्यादा रोने वाली, परेशान, anxiety, stress, over thinking. But ये कार्ड यहाँ पर ये कह रहा है कि पास्ट की सिचुएशन को भी बता रहे हैं, कुछ फ्यूचर को भी बता रहे हैं। बहुत कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो आप लोगों के बीच में हुई है। शादी वगैरह भी शायद कहीं कहीं तो दिख रहा है कि मैरिड भी की है, या फिर इकट्ठे एक साथ रहे हो, बहुत लंबे टाइम से रहे हो। वर्किंग हो सकते हैं आपके पर्सन, या फिर आप दोनों ही वर्किंग हो सकते हो। ये चीज़ दिख रही है। लॉन्ग डिस्टेंस कनेक्शन यहाँ दिखाई दे रहा है। अटैचमेंट बहुत ज़्यादा है। कास्ट इशू दिख रहा है मुझे आज तो। कास्ट इशू आप लोगों के बीच में हो सकता है, कोई कास्ट इशू हो। धैर्य रखो, पेशेंस का कार्ड है। ये जो रिश्ता है ना, जिस पर्सन के लिए रीडिंग देख रहे हो, ये आपका सालों पुराना रिश्ता है, सदियों पुराना अटैचमेंट। कहीं कहीं दिख रहा है कि आपकी ज़िंदगी में ये पर्सन अभी कुछ टाइम पहले ही आए हैं, लाइक कुछ महीनों पहले या कुछ आ, मतलब बहुत ज़्यादा, कहीं कहीं दिख रहा है कि बहुत ज़्यादा पुराना है, पर कहीं कहीं दिख रहा है कि आ, अभी एक डेढ़ साल हुआ या कुछ टाइम हुआ है जो आपके पर्सन आपके लाइफ में आए हैं, और छः महीने पाँच महीने सब कुछ ठीक चला, बट सडनली चीज़ें ख़राब हो गई। तो कार्मिक रिलेशनशिप है उनके साथ, कर्मा है इसलिए, बट कर्मा भोग लिया है, वो वापस आना चाहते हैं।
काफ़ी लंबे टाइम से कॉल मैसेज नहीं आया है, तो ये इस कार्ड के अकॉर्डिंग आप, अगर मैं ऐसा देख देख पा रही हूँ, अगर ये एनर्जी प्रॉपर बैठ रही है तो काफ़ी दिनों से कॉल मैसेज नहीं आया है कुछ भी और कोई भी कांटेक्ट नहीं हुआ है, लेकिन इनकी एनर्जीज़ के अकॉर्डिंग ये आपके साथ मिलना चाहते हैं, खाली कॉल मैसेज ही नहीं, मिलना भी चाहते हैं। रिलेशनशिप तो आपका बहुत बढ़िया दिख रहा है, नज़र लगी हुई है, कहीं कहीं ऐसा भी दिख रहा है कि आपके रिश्ते को नज़र लग गई है भाई। कुछ लोग हैं ऐसे जो आपके रिलेशनशिप को तोड़वाने में लगे हुए हैं, बहुत ज़्यादा जिनका इन्वॉल्वमेंट आपके रिलेशनशिप में हुआ है और उनकी वजह से आप दोनों के बीच में बहुत ज़्यादा दूरियां बढ़ गई हैं। मतलब वो पीछे से पड़े हुए हैं कि वो इस रिलेशनशिप को जुड़ने नहीं देंगे, लेकिन कहते हैं ना कि ईश्वर की मर्ज़ी के बिना कुछ होता नहीं। अगर ईश्वर किसी को मिलाना चाहता है तो कोई बुराई नहीं, कोई दूर नहीं कर सकता। तो ईश्वर आपका सपोर्ट करते हुए मुझे यहाँ पर दिख रहे हैं। आप देखो ना, जस्टिस का कार्ड है। ईश्वर ने देखी ना आपकी ईमानदारी, आपके प्यार को ईश्वर ने देखा, आपकी लॉयल्टी को ईश्वर ने देखा, और फिर कहीं ना कहीं पास्ट रिलेशनशिप पे कर्मा जोड़ा है आपका आपके पर्सन के साथ, तो अलग नहीं हो सकते हो। कुछ एनर्जीज को चेक करूँगी, राशियाँ बता देती हूँ मैं आपको। राशियाँ देख लेते हैं यहाँ पर क्या राशियाँ हैं। सब्सक्राइब करके रखिएगा, बेल आइकन को प्रेस करके रखिएगा, ताकि मैं जो रीडिंग लेकर आ रही हूँ अभी बहुत जल्दी रिसेंटली आप रियूनियन के ऊपर लेकर आ रही हूँ और कर्मा के ऊपर और थर्ड पार्टी के ऊपर रीडिंग लेकर आ रही हूँ, तो सब्सक्राइब वगैरह करके रखिएगा। सोशल मीडिया की साइट पर अगर आप मिले हो या सोशल मीडिया के थ्रू अगर इन्होंने आपको ब्लॉक किया है तो रिसेंटली आपको अनब्लॉक करने वाले हैं आपके पर्सन एनर्जीज़ के अकॉर्डिंग। सोशल मीडिया की हर साइट पर उन्होंने ब्लॉक किया है आपके पर्सन ने, लेकिन द माइजर का कार्ड है, ये आपको देखते हैं, मतलब स्ट्रक करते हैं। सामने से हो सकता है कि बात ना करते हो, लेकिन वो फॉलो करते हैं आपको, ठीक है। आप आप आपकी मतलब उनकी नज़र में हो आप, क्योंकि वो आपके बिना नहीं रह सकते, उन्हें आपको देखना ही देखना है। कुछ चीज़ें हैं, नाराज़गी है, कुछ ऐसी चीज़ें आ गई हैं जो आपको दूर कर रही हैं। मैंने बोला ना कुछ नेगेटिव एनर्जीज हो सकती हैं जो बहुत ज़्यादा, तो इसलिए माइंड को बहुत ज़्यादा पॉजिटिव रखने की ज़रूरत है। कुछ लोग ऐसे हैं जो जानबूझकर आपके रिलेशनशिप को ब्रेक कराना चाहते हैं, लेकिन एनर्जीज़ यहाँ पर आपको मिलाएगी, ठीक है। तो एनर्जीज़ बहुत जल्द आपको मिलाएंगी, ऐसा दिख रहा है। फ्रेंडली कार्ड है ना, राशियाँ देख लेते हैं। कंप्लीट होगा आपका रिलेशनशिप पूरा। कंप्लीट से मतलब अगर इन्होंने शादी को लेकर प्रॉमिस किया है और किसी और जगह शादी हो गई है या फिर कुछ कुछ ऐसी चीज़ें, तो वो कहीं ना कहीं आपके साथ जस्टिस करेंगे, आपके साथ जस्टिस होगा। तो यहाँ पर राशियाँ हैं मेष, तुला, कुंभ, कन्या, Scorpio, Pisces, Libra, Sagittarius, Gemini. Celebration का कार्ड आ चुका है। जिस भी टाइम ऑफ पीरियड में हो, बहुत जल्द इनके साथ शादी के बंधन में बंधने वाले हो आप। जिस भी टाइम ऑफ पीरियड में बैठे हो, किसी भी मंथ में बैठे हो, और कभी भी मिलेगी ये रीडिंग बहुत जल्द, मतलब विद इन सिक्स मंथ के अंदर आपकी इनके साथ मैरिज मुझे दिखाई दे रही है। अगर मैरिज चाहते हो तो पब्लिश करेंगे पूरी मैरिज को, मतलब सामने लेकर आएंगे आपको और अपने प्यार को। जो प्यार इन्होंने छुपा के रखा हुआ है दुनिया वालों से, अपने प्यार को लेकर आएंगे, जग जाहिर करेंगे, ये सामने लेकर आएंगे आपको और आपके अपने प्यार को। एक बहुत खूबसूरत एनर्जीज दिख रही है, शादी का योग दिखाई दे रहा है। तो साजिटेरियस, लियो, कैंसर है, मीन, कुंभ, कन्या है भाई। सो देखो, अगर आपका रिलेशनशिप में आ, कुछ चीज़ें ऐसी भी दिख रही है, देखो पर्सन तो बहुत ज़्यादा रो रहे हैं भाई, क्या बात है, आज तो आपके पर्सन को बहुत ही ज़्यादा याद आ रही है। और मैं इसका रीज़न देख लेती हूँ कि आज आखिर इतना क्यों सोच, क्यों रो रहे हैं वो, रुला रो रहे हैं आपके पर्सन बहुत ज़्यादा। थर्ड पर्सन का प्रेशर भी बर्डन है ना, तो बर्डन की वजह से आ, कहीं ना कहीं नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन है। अच्छा, सामने से ना ये हो सकता है कि सामने से ये बहुत ज़्यादा आपको ये करके दिखाएं कि बहुत खुश है, क्योंकि थर्ड पार्टी सिचुएशन दिख रहा है और उसके फियर की वजह से ऐसी स्थिति हो सकती है कि वो सामने से दिखाए कि वो खुश है, लेकिन वो खुश नहीं है, अंदर से खुश नहीं है। कुछ कार्ड और ले लेंगे और देखेंगे कि ये इतना ज़्यादा क्यों परेशान हो रहे हैं आज, क्यों इतना ज़्यादा याद कर रहे हैं। और अगर आप मुझसे कांटेक्ट करना चाहते हैं, रीडिंग लेना चाहते हैं तो आप ले सकते हैं। नंबर नोट कर सकते हैं आप, nine five four zero one one nine six five zero. ये नंबर पर आप मैसेज करके अपॉइंटमेंट ले सकते हैं, लेकिन कॉल नहीं करिएगा, कॉल आपकी पिक नहीं होगी, केवल अपॉइंटमेंट कॉल ही मैं लेती हूँ जिसके अपॉइंटमेंट होते हैं। तो इसलिए इस नंबर पर मैसेज के थ्रू अपॉइंटमेंट लीजिएगा, देन मेरी बात होगी आपसे कॉल पर for reading, tarot card reading, जन्मपत्री, कुंडली, कुछ भी। तो नंबर एक बार नोट कर सकते हैं, nine five four zero one one nine six five zero. तो देखते हैं भाई क्यों रो रहे हैं इतना ज़्यादा, याद आ रही है भाई, बहुत ज़्यादा याद आ रही है आपकी। यस, मैं दिखा देती हूँ पाँच से कार्ड। मैनिफेस्ट कर रहे हैं आपको, मैनिफेस्ट कर रहे हैं, मेडिटेशन, यूनिवर्स से कह रहे हैं क्यों क्यों हमें दूर कर दिया, मेरे पार्टनर को क्यों मुझसे दूर कर दिया।
ईश्वर से पूछ रहे हैं, क्वेश्चन पूछ रहे हैं, प्रार्थनाएं चल रही हैं। सामने से ये इंसान ऐसे रिएक्ट कर रहा है, मतलब मैं शॉक्ड हूँ गाइज, आप नहीं, मैं शॉक्ड हूँ <laughs> क्योंकि जो चीज़ मेरे को दिख रही है वो शायद मैं आपको दिखा पाऊँ कि मतलब सामने से ये पर्सन आपके सामने ऐसा बिहेव कर रहे हैं कि इन्हें कोई मतलब नहीं है आपसे, लेकिन पीछे पीछे आपकी बातें, आपकी यादें इन्हें रुला रही हैं, अकेलापन महसूस कर रहे हैं। बहुत ही ब्यूटीफुल, बहुत ही ब्यूटीफुल एनर्जीज है। कम से कम आपके पर्सन को आपकी कदर तो हुई, उन्हें सच्चे प्यार की फीलिंग्स तो पता चली, उन्हें पता तो समझ में तो आया कि हाँ उन्होंने आपने उनको और उन्होंने आपसे सच्चा प्यार किया था। कभी कभी ना गाइज जब डिस्ट्रेस होता है ना, दूरियां आ जाती हैं, तभी पता चलता है कि हाँ भाई उस इंसान का प्यार तो सच्चा था, एक वही तो था जो मेरे लिए इतना कुछ करता था या करती थी, है ना। तो आपने ज़रूर इनको बहुत सपोर्ट किया होगा, बहुत ही ज़्यादा। कुछ ना कुछ तो ऐसा होगा आपका प्यार में जो इन्हें आज आपकी याद दिला रहा और ये वापस आने को मजबूर हो गए। सो गाइज ये है reading, I hope so connect की होगी मेरी ये Tarro card reading. कितना कनेक्ट किया है आप मुझे ज़रूर बताइएगा। And take care, bye bye.